तो दोस्तों, यदि आप भी SSC CHSL के एडमिट कार्ड का स्टेटस चेक नहीं कर पा रहे हो या फिर आप अपने एडमिट कार्ड को ही डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो, तो आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा बेहतरीन तरीका बताने वाले हैं जिससे केवल वन क्लिक में ही आपका एडमिट कार्ड आसानी से डाउनलोड हो जाएगा। इसके अलावा बहुत सारे दोस्तों का जो फॉर्म है वह किसी न किसी वजह से रिजेक्ट कर दिया गया है, तो ऐसे में उन अभ्यर्थियों को क्या करना चाहिए आज के इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट बताएंगे। बस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ravi सिंह और आप देख रहे हैं talk with Ravi YouTube channel. चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, SSC CHSL के एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड करना है या फिर उसके स्टेटस को कैसे चेक करना है, इसको लेकर कल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो उस पर क्लिक करके आप वहां से आसानी से अपने एडमिट कार्ड के स्टेटस को या फिर एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आपका एडमिट कार्ड उस जगह से डाउनलोड नहीं हो पा रहा है जो कल मैंने आपको तरीका बताया था, तो यहां पर एक और दूसरा तरीका है जिससे आप अपने एडमिट कार्ड यानी कि एग्जाम के स्टेटस को तो चेक नहीं कर पाएंगे, लेकिन आप अपने एडमिट कार्ड को बिना किसी दिक्कत के केवल एक क्लिक में ही डाउनलोड कर लेंगे। देखिए, जैसा कि आपको पता है कि जब भी एसएससी की तरफ से कोई भी एग्जाम कंडक्ट किया जाता है और उससे पहले आपके एडमिट कार्ड का स्टेटस जारी किया जाता है और जिस दिन आपका एग्जाम होता है उससे चार दिन पहले आपका एडमिट कार्ड रिलीज किया जाता है। जैसा कि आपने देखा होगा कल के वीडियो में या फिर जिन लोगों ने चेक किया है आपको पता होगा। इसके अलावा वहां से तो आपका एडमिट कार्ड जारी ही होता है जैसा तरीका आपको बताया गया है। उसके अलावा एसएससी का रजिस्ट्रेशन में जो भी आपने अपना ईमेल आईडी दिया होता है उस ईमेल आईडी पर एक जो आपका एडमिट कार्ड होता है एग्जाम का वह एसएससी की तरफ से भेजा जाता है। जैसा कि मैं आपको दिखा दूं यहां पर कि डियर Ravi सिंह, ये एक मेल आया है। जैसे आपका अभी कुछ समय पहले एग्जाम हुआ था Delhi police constable executive male and female in Delhi police examination 2020 का। तो उसमें देखिए दोस्तों क्या था कि आप अपने स्टेटस को तो 10 दिन पहले 15 दिन पहले से अपना चेक कर लेते हैं कि आपका एग्जाम कहां होगा, सब कुछ कहां होगा, ठीक है। लेकिन अगर आप अपने स्टेटस को चेक नहीं कर पा रहे हो, आप कुछ भूल गए हो, कुछ गलती कर दिया है, तो आपको अब इंतजार करना है एसएससी के उस मेल का जिसमें आपके एग्जाम से चार दिन पहले एसएससी आपका एडमिट कार्ड आपके उस मेल में भेजेगा, ठीक है। अब जैसे यहां पर देख सकते हो दोस्तों कि जिस दिन यहां पर एग्जाम होना था एसएससी दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का, उसके चार दिन पहले ही यहां देख सकते हो यहां पर आपका नाम वगैरह सब कुछ पूरा दिखाया जाएगा। इसके बाद यहां पर लिखा है please take print out and carry with your in examination venue. और इसके अलावा नीचे आप यहां पर देख सकते हो कि यहां पर एक फाइल जैसा प्रिंट आउट भेजा गया है। अब बस आपको भी कुछ ऐसा ही यहां पर भेजा जाएगा जिस दिन आपका एग्जाम होगा उसके चार दिन पहले ही।
आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है, आपको डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आसानी से अपने इस एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद इंटरनेट कैफे पर जाकर वहां से अपने इस प्रिंट आउट को आप रिसीव कर सकते हो, निकला सकते हो। या फिर अगर आप गूगल ड्राइव में सेव करना चाहते हो तो यहाँ पर गूगल ड्राइव का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप इसे भी आसानी से डाउनलोड कर सकते हो और बाद में आ, किसी भी इंटरनेट कैफे के पास जाकर उसे आसानी से निकला सकते हो। इसके अलावा बहुत सारे अभ्यर्थियों का SSC CHSL का फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया है। कुछ रीजन यहां पर दिए जा रहे हैं उनको। जब आप अपने एडमिट कार्ड के स्टेटस को चेक करने जाओगे तो वहां पर आपके फॉर्म में लिखा आएगा कि आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट कर दिया गया है और उसके नीचे आपको रीजन भी लिखा हुआ आएगा। देखिए यहां पर कल के वीडियो में मैंने आपको चार रीजन और सोल्यूशन बताया था। जैसा कि आपको पता है कि अगर आपका फॉर्म जो है वह डुप्लीकेट एप्लीकेशन की वजह से रिजेक्ट किया गया है तो अब आपका कुछ भी नहीं हो सकता है, क्योंकि आपने यहां पर बहुत बड़ा गलती कर दिया है डुप्लीकेट एप्लीकेशन, यानी कि किसी एक भर्ती में सीएचएसएल भर्ती में दो फॉर्म अप्लाई करके। तो अगर आपका डुप्लीकेट एप्लीकेशन लिखा आ रहा है तो आप अब कुछ नहीं कर सकते हो, आप एक नई भर्ती का इंतजार कीजिए और उसके लिए अपनी प्रिपरेशन कीजिए। इसके अलावा अगर आपका जो इनवैलिड सिग्नेचर, इनवैलिड फोटोग्राफ या फिर विदाउट डेट ऑफ फोटो, अगर ये तीन में से कोई भी आपका रीजन दिखाया जा रहा है तो यहां पर अब आपको क्या करना है कि सबसे पहले आप ये चेक कीजिए कि आप किस रीजन से बिलोंग करते हो, यानी कि आप अपने रीजन के एसएससी हेडक्वार्टर का जो ईमेल आईडी है उसे सबसे पहले आपको निकालना होगा। उस ईमेल आईडी को कहीं नोट करके आप रख लेना है। आपको याद रखना है कि SSC Delhi police sorry SSC जो का जो दिल्ली का हेडक्वार्टर है वहां पर आपको नहीं करना है मेल, आपको मेल करना होगा अपने रीजन के हेडक्वार्टर में, ठीक है। इसके अलावा अब जैसे ही आप अपना मेल आईडी नोट कर लो एसएससी हेडक्वार्टर का, उसके बाद आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में एक लिंक मिलेगा। उस लिंक पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आप इस वेबसाइट पर आ जाओगे, जॉब अलर्ट अड्डा डॉट कॉम की ऑफिशियल वेबसाइट है। अब यहां पर आने के बाद आपको SSC CHSL के बारे में कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। अगर आप पढ़ना चाहते हो तो इसे पढ़ सकते हो, अपने एडमिट कार्ड को भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद अब यहां पर जब आप थोड़ा सा नीचे आओगे तो यहां पर आपको लिखा मिलेगा SSC CHSL 2021 form rejected what to do, यानी कि अगर आपको फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया है तो आपको क्या करना है। तो देखिए आपके पास एसएससी का ऑफिशियल ईमेल आईडी होगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहां पर आना है और यहां पर येलो कलर में कुछ लिखा हुआ आपको मिलेगा, ठीक है। अब देखिए यहां पर जैसा कि कल का वीडियो में मैंने आपको बताया था, बहुत सारे अभ्यर्थी उस चीज को समझ नहीं पाए हैं, तो थोड़ा सा ध्यान दे लीजिए, या पहली बार आप वीडियो देख रहे हैं तो देखिए यहां पर आपके लिए पूरा स्क्रिप्ट लिखकर रखा गया है कि अब आपको एसएससी को क्या मेल करना है। देखिए यहां पर सबसे पहले हेलो सर एंड मैडम करना है, लिखना है, ठीक है। उसके बाद नीचे वाली लाइन से माय नेम इज, आपको यहां पर जो रिक्त स्थान दिया गया है यहां पर आपको अपना नाम वही डाल देना है जो आपके एसएससी रजिस्ट्रेशन में है, यानी कि फॉर्म में है।
इसके बाद यहाँ पर आपको जो रिक्त स्थान मिल रहा है यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है, ध्यानपूर्वक आपको डालना है। यहाँ पर जब आप अपना रजिस्ट्रेशन डालोगे, रजिस्ट्रेशन डालने के बाद यहाँ पर वही आपसे कहा जा रहा है कि आपने जो भी इंफॉर्मेशन भरा है बिल्कुल करेक्ट भरा है। और जब आप अपने एडमिट कार्ड के स्टेटस को चेक करने जाते हो तो वहां पर आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वह रिजेक्ट दिखाया जाएगा ड्यू टू। अब यहां पर जो रिक्त स्थान आपको मिल रहा है यहां पर आपको वही रीजन लिखना है जिस वजह से आपको फॉर्म रिजेक्ट किया गया है। जैसा आपने अपने एप्लीकेशन स्टेटस में चेक किया होगा तो वही रीजन आपको इस जगह पर फिल कर देना है। इसके बाद यहां पर रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि आप, आप please help me, I want to give SSC, आप जो है वे SSC CHSL 2020 का एग्जाम देना चाहते हो, आप वहां पर प्रॉपरली उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हो। और इसके बाद आपको क्या करना है कि इस मेल को पूरा टाइप कर लेना है, ठीक है। टाइप करने के बाद एक बात यहां पर और ध्यान रखनी है कि इस ईमेल के साथ में आपको SSC CHSL 2021 के एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट भी भेजना होगा। यानी कि सबसे पहले तो आपको मेल बॉक्स में इस मेल को पूरा टाइप कर लेना है। लिखने के बाद नीचे आपको फाइल अपलोड करने का एक ऑप्शन दिखता है, वहां पर आपको क्या करना है कि जो आपका SSC CHSL का भरा हुआ फॉर्म होगा और उसका जो प्रिंट आउट आपके पास है उस प्रिंट आउट का आपको एक फोटो खींच लेना है और फोटो खींचकर इसके साथ में इस मेल के साथ में अटैच करके उसे भेज देना है। अब आप जब पूरा उसको भेजोगे तो एसएससी की तरफ से आपको एक मेल का रिप्लाई दिया जाएगा। जैसा कि कल के वीडियो में मैंने आपको प्रूफ के साथ में भी दिखाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर आप उसे आसानी से चेक कर सकते हो। इसके बाद जैसे ही आप वहां पर उनको मेल करोगे एक दो दिन के अंदर या फिर हो सकता है कि 24 घंटे के अंदर आपको रिप्लाई आएगा। रिप्लाई में आपको बताएंगे कि आपका जो एप्लीकेशन है एक बार फिर से चेक किया जाएगा। और दोस्तों पांच छह या सात आठ दिन के अंदर क्या होगा कि आपको सारा कुछ चेक करके अगर उनको लगेगा कि हाँ बिल्कुल आपका गलत तरीके से यहां पर फॉर्म अप्लाई नहीं हुआ है, आपका सारा कुछ सही था और आपको मौका मिलना चाहिए, तो डेफिनेटली दोस्तों आपको मौका दिया जाएगा और एडमिट कार्ड आपका जारी कर दिया जाएगा, जिसके आपको मेल भेजा जाएगा एसएससी की तरफ से और बताया जाएगा कि अगर आपका एडमिट कार्ड जारी किया गया है या फिर नहीं जारी किया गया है। अब बहुत सारे दोस्त लोग ये पूछते हैं, ये आ, बोल रहे हैं कि यहां पर मेल करने से कुछ नहीं होगा। तो देखिए दोस्तों, आपका फॉर्म ऑलरेडी यहां पर रिजेक्ट कर दिया गया है। आपके पास हाथ पे हाथ धरकर बैठने के लिए कोई भी ऑप्शन नहीं है। आप चाहो तो ऐसे ही बैठ सकते हो, लेकिन हमारी तरफ से या आपकी तरफ से कोशिश तो की जा सकती है, शायद हो सकता है कि आपका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया जाए। और दोस्तों आपको जो मेल करना है दिन में कम से कम दो या फिर तीन मेल भेजने हैं अपने रीजन के हेडक्वार्टर में एसएससी के। और जैसा मैंने आपको फॉर्मेट बताया है बिल्कुल वैसा ही आपको मेल लिखना है, अपने प्रिंट आउट को अटैच करना है जो आपका SSC CHSL का प्रिंट आउट है, और उनको दो तीन दिन तक कंटिन्यू भेजते रहना है। या दो तीन दिन तक मैं बोला हूं, आपको अगर लगता है तो जब तक एग्जाम स्टार्ट नहीं होता है तब तक आप कंटिन्यू उनको मेल भेजते रहिए, फोन कॉल्स पर उनसे बात करते रहिए और कोशिश कीजिए कि शायद आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि एसएससी से जुड़ी हुए सही और सटीक अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। धन्यवाद दोस्तों।